प्रशन उठाने से पहले और कॉंग्रेस के बारे में प्रशन उठाने से पहले भाजबबा को दलिक और आदिवासी विरोधी मानसिफ्ता को देकर जबाब देना पड़ेगा क्या ये सही नहीं के आरेसेस प्रशन को खतम कर देने की बात कही थी और प्रधान मंत्री ने कभी उस बात का खंडन नहीं किया क्या ये सही नहीं के मोदी सरकार ने दलिक और आदिवासी सब प्लैन को हिंदुस्तान के भज़र से खतम कर दिया क्या ये सही नहीं के गल्गों और आपिकास्टियों पर बे इत्यासा अत्याचार मोधी सरकार में बड़े और कई जगें उनके मंत्री भागीदार पाए दे क्या ये सही नहीं के जब उनवे गल्गों की चंपटी उधेड़ी जाती है जब डेल्टा मेगवाल को राजस्तान की भाज़त्पा सरकार नहीं दे पाती जब रोहित वेमूला को बंदारू दकापरे और स्मृती इरानी के अत्याचारों के चलते आगम हत्या कर पहुंचना पड़ता है जब मदरास पेरियर स्टडी सरकल को केवल इसलिए बैन कर दिया जाता है कि उन्होंने मोदी जी के आलोचना का सास किया था जब मोदी सरकार के मंत्री दलितों के बच्चों को कुपते के पिल्ले की संध्या देते हैं तो प्रणान गंत्री मोदी एक शब नहीं बोलते हैं उन पर कोई तारवाही करते हैं दलितों पर बेंताशा जो अत्याचार हो रहे हैं और दूसरी तरफ एसकी कानून को खतम किया जा रहा है शडियंदर के पहर तो किस सरकार मुकत में की पहरवाही नहीं करती इसके लिए कौन जुमेवार है दलितों के बच्चों की छात्र बृती की राशी खतम कर दी जाती है काट दी जाती है उसके लिए कौन जुमेवार है दलितों की नौकरी उनको भारत सरकार में 92 प्रतिशक कम हो जाती है मोधी सर्कार उने काट देती है उसके लिए कौन जोन्यवार है सच यह है कि भारतिय जन्ता पार्टी के कंड़ कंड़े गलत ज्योधी मांसिक्ता कूठ कूठ कर रही है पहले हिंदू और मुसर्मान को लड़ाना उनका एजन्दा था और अब 2011 के चुनाओं में दलिक आदिवासी और गैर दलिक गैर आदिवासी को लड़ाना उनका अगला एजन्दा है प्रतु कॉंग्रेस पार्टी और शिरियाओं गांती उनको इस शडियत्र में कभी काभियाब नहीं हो दे